નમસ્કાર દર્શક મિત્રો, BULETIN INDIAના વિશેષ કાર્યક્રમમાં આપનું સ્વાગત છે. આજે આપણે એક એવા કલાકારને મળીશું કે જે કલાકારે, જે આર્ટિસ્ટે સો કરતાં વધારે સિરિયલમાં કામ કર્યું છે, ન બલકે કામ કર્યું છે પરંતુ એવું કહી શકાય કે પોતાનો જે રોલ હોય ને એમાં જીવ રેડી દીધો છે. એટલે જ્યારે પણ ટીવીના સ્ક્રીન ઉપર એ એક્ટિંગ કરતા હોય ત્યારે તમને એવું ના લાગે કે એ એક્ટિંગ કરી રહ્યો છે, એવું લાગે કે એ રિયલમાં આપની સાથે વાત કરી રહ્યો છે, અથવા તો પછી આપને એવું લાગે કે એ સિરિયલનો એક ભાગ આપ પણ છો. બિલકુલ આપને એવું લાગે છે ને કે હા, ક્યાંક એ વ્યક્તિને જોયેલો છે. તો બસ આજે BULETIN INDIAના સ્ક્રીન ઉપર આપને મળાવીએ છીએ એક એવા વ્યક્તિ સાથે, એક એવા કલાકાર સાથે કે જેણે પોતાની દરેક સિરિયલમાં મન મૂકીને કામ કર્યું છે. અરમાન તાહિલજી આજે BULETIN INDIA સાથે જોડાઈ ગયા છે. અરમાનજી, BULETIN INDIAના સ્ટુડિયોમાં આપનું સ્વાગત છે.
नमस्कार। BULETIN INDIA के सभी दर्शकों को अरमान ताहिल का प्यार भरा नमस्कार और सलाम। गुजराती दर्शकों के लिए केम छो, मजामा छो। <laughs>
ओके, अ, मैंने गुजराती में ये बोला आपके लिए कि आप जो भी रोल प्ले करते हो तो उसमें अपनी जान देते हो कि जो भी रोल होता है वो लाइव लगता है, लोगों को, अ, लगता है कि ये मेरी ही कहानी है।
जी जी ओके।
तो लाइक आप बताइए आपकी जर्नी के बारे में, आपके रोल के बारे में। अगर आप कोई भी रोल करते हो तो क्या चूज करते हो, स्क्रिप्ट में क्या देखते हो?
देखिए, <clears throat> जहाँ तक अपने जर्नी की बात करी, जर्नी तो मेरी काफ़ी उतार चढ़ाव रहे हैं जर्नी में।
जी।
सबसे पहले जब मैं स्कूल में था तो स्कूल में मेरे पास साइंस के सब्जेक्ट्स थे, जिसमें फिज़िक्स था, केमिस्ट्री था, बायोलॉजी था, कंप्यूटर साइंस था। तो आफ्टर स्कूलिंग मैंने इंजीनियरिंग करी। अ, मैं एक इंजीनियर हूँ, मैकेनिकल इंजीनियर हूँ, और मैंने कोई एक्टिंग की फॉर्मल ट्रेनिंग नहीं ली। लेकिन आफ्टर डूइंग इंजीनियरिंग, लेकिन इंजीनियरिंग के दौरान मुझे एक ऐसा ऑफ़र आया था बीच में, जहाँ पर मेरी फ़ोटोग्राफ्स कुछ सिलेक्ट हुई थी और मुझे मॉडलिंग करने का मौका मिला। तो सबसे पहले मैंने मॉडलिंग की शुरुआत करी और सबसे पहले मैंने ऐड किया शेरवानी का, जिसमें मेरे होर्डिंग्स लगे दिल्ली से लेकर दुबई तक। तो उसके बाद ये सिलसिला शुरू हुआ और फिर उसके बाद फिर मैंने फ़ैशन शोज़ किए और दूरदर्शन के लिए काम किया, क्विज़ प्रोग्राम्स किए हैं, चैलेंज द मास्टर, पहले मैं चैलेंजर बना, जीता, फिर मैं मास्टर बन गया, फिर जीता। और उसके बाद मैंने ऑल इंडिया रेडियो पर एंकरिंग करी, F M two channel one zero six point four megahertz पर और मीडियम वेव चैनल एक हज़ार सत्रह किलो हर्ट्ज़ पर। तो ये कारवां दिल्ली से शुरू हुआ और ये कारवां, ये सिलसिला, ये सफ़र जो वहाँ से शुरू हुआ, ये अभी तक चल रहा है।
जी।
और फिर दिल्ली से मुझे बॉम्बे आने का मौका मिला।
जी।
एक मैंने ऑडिशन दिया था वहाँ पर, तो एक शो था, रियलिटी शो ही मैन, जिसको शेखर सुमन होस्ट करते थे।
ओके।
तो दिल्ली में मैंने ऑडिशन दिया, मेरा सिलेक्शन हुआ, उन्होंने मुझे टिकट्स दिए वहाँ से आने के लिए, होटल का स्टे दिया। फिर मैं यहाँ आया, मैंने वो रियलिटी शो किया, मैं सेकंड रनर पर रहा। उसमें रिया सेन जज थी, स्टार वन पे आता था ये शो।
ओके।
ओके, आपने जो बोला कि कैरेक्टर में डूब जाए, अ, अरमान एक ऐसा कलाकार, एक ऐसा आर्टिस्ट जो नायक भी है, जो खलनायक भी है।
जी। <laughs> जी।
अ, जब पहला होर्डिंग्स देखा तब कैसे फीलिंग्स आई थी जब देखा कि ये मेरा होर्डिंग्स है?
जी। हाँ, बहुत अच्छी फीलिंग्स आई क्योंकि मैं उसमें मैं दूल्हा बना हुआ था।
जी।
दूल्हे राजा वाला you know sherwani थी, पूरा साफा था, हेड गियर था।
जी।
तो बहुत लोग बोल रहे थे अरे दूल्हे राजा तुम तो छाए हुए हो होर्डिंग्स पे, दिल्ली से लेकर दुबई से फ़ोन आते थे मुझे।
जी।
तो बहुत अच्छी फीलिंग थी जब आपके देश विदेश में अगर होर्डिंग्स लगते हैं, लोग आपको देखते हैं, पहचानते हैं, जानते हैं, अपना प्यार, स्नेह, आशीर्वाद देते हैं, तो it's very good feeling.
Armaan ji, अ, बात की जाती है कि लोगों को लगता है ये यहाँ पे आना, यहाँ पे बॉम्बे में काम करना बहुत ही आसान होता है, लेकिन यहाँ पे कितनी स्ट्रगल होती है, स्ट्रगल के साथ साथ कितनी मेहनत होती है।
जी। जी।
जो लोग आधे घंटे का एपिसोड देखते हैं या फिर पाँच मिनट की एड देखते हैं तो उनके पीछे कितने घंटों की मेहनत होती है।
हम्म, हम्म, मेहनत होती है। जी, ये सत्य है कि अ, कहते हैं ना the grass on the other side looks always green.
या
तो लोगों को लगता है कि एक्टिंग बहुत आसान है, लेकिन एक्टिंग आसान नहीं है।
जी।
इसके लिए भी बहुत कड़ा कड़ी मेहनत करनी पड़ती है और संघर्ष तो है ही है। तो बस ये है कि आपको एक सेंस होना चाहिए, एक नॉलेज होनी चाहिए और acting is not an easy job जो लोग सोचते हैं। हमें एक आधे घंटे के एपिसोड को शूट करने के लिए कम से कम चार पाँच दिन लग जाते हैं। चार पाँच दिन नहीं तो तीन दिन तो पकड़ के ही चलो।
जी।
तो आ, कुछ नए कलाकार भी हमें मिलते हैं और कुछ लोग तो अच्छा कर जाते हैं, लेकिन कुछ लोग जो बिल्कुल ही नए होते हैं, फ्रेशर होते हैं, जिनको टैलेंट थोड़ी कमी होती है उनमें, तो वो कैमरा जब डायरेक्टर एक्शन बोलता है तो उनकी ऐसी तैसी हो जाती है, वो डायलॉग भूल जाते हैं, फंबल करते हैं। तो बस यही है कि एक सेल्फ कॉन्फिडेंस होना भी बहुत ज़रूरी है कि ओवर कॉन्फिडेंस ना हो, लेकिन सेल्फ कॉन्फिडेंस होना, अपने आप में आत्मविश्वास होना बहुत ज़रूरी है।
जी। अरमान जी, आपके बारे में ये बोला जाता है कि हम तो चले थे अकेले, कारवां अपने आप ही बनता गया।
जी।
एक छोटी सी चीज़ से शुरुआत हुई थी, हंड्रेड अबव सीरियल्स, बहुत सारे कैटलॉग्स किए, बहुत सारी वेब सीरीज भी अब आपकी आने वाली है।
जी। हम्म जी।
तो ऐसा बोला जाता है कि आप जो भी करते हो वो एक ट्रेंड सा बन जाता है।
<laughs> देखिए, ज़माने के साथ चलना चाहिए, राइट?
जी।
तो आजकल ज़माना चेंज हो रहा है, ट्रेंड चेंज हो रहा है, ओटीटी का ज़माना आ गया है। आजकल लोग ओटीटी पसंद कर रहे हैं। जब से लॉकडाउन लगा है तो ओटीटी का क्रेज़ और बढ़ गया लोगों में। तो आजकल मैं काफ़ी सारी वेब सीरीज़ कर रहा हूँ, जिसमें से कुछ मेरी अपकमिंग वेब सीरीज़ जिनके नाम मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ।
जी।
एक का नाम है अंडर कवर, जो कि उल्लू गोल्ड पे आएगी, और एक जो मेरी दूसरी शॉर्ट फिल्म है अमेज़ॉन पे आएगी, जिसका नाम है मॉडर्न लव। इसको डायरेक्ट किया है हंसल मेहता जी ने, जिनने स्कैम टू को डायरेक्ट किया था।
जी।
इस पर मेरे साथ प्रतीक गांधी हैं, जो कि मेरे कज़न बने हैं। मेरा नाम इसमें हनीफ है।
ओके।
जी, और इसमें मेरे साथ काजोल की मदर हैं तनुजा, वो मेरी दादी बनी है।
हम्म हम्म।
एंड तलत अजीज़ हैं, सिंगर हैं। तो काफ़ी अच्छी स्टार कास्ट है और ये अमेज़ॉन पे आएगी। और इसके अलावा मेरी एक वेब सीरीज़ जो अभी दो तीन दिन बाद शूट होने वाली है शुरू, इसका नाम है साइलेंस। तो इसमें भी अच्छी स्टार कास्ट है और इसमें मैं एक बहुत अच्छा किरदार कर रहा हूँ, लीडिंग रोल है। तो ऐसी काफ़ी सारी वेब सीरीज़ हैं और उसके अलावा जो वेब सीरीज़ मेरी आ चुकी हैं उसमें से एक है पड़ोसन धमाल, वो आप यूट्यूब पे देख सकते हैं। और एक वर्जिन बॉयज़ नाम की वेब सीरीज़ मेरी आई थी, उल्लू पे आई थी। और ऐसी काफ़ी सारी वेब सीरीज़ हैं और कुछ फिल्में भी आने वाली हैं। अभी मैंने रिसेंटली कुछ फिल्में शूट की हैं। एक का नाम है आइसक्रीम, जो कि मैंने अभी राजस्थान में शूट करके आया हूँ। अब गर्मी का मौसम है तो आइसक्रीम तो खाना बनता है और आइसक्रीम देखना भी बनता है।
जी। अरमान जी, अ, ऐसा बोला जाता है कि अगर आप एक्टिंग करते हो तो ना बल्कि एक्टिंग पे लेकिन अपने आप पे भी बहुत सारा वर्क करना होता है।
जी।
लाइक फिटनेस का भी ध्यान रखना पड़ता है, खाने का, पीने का, ये सब कुछ इतना ध्यान रखना पड़ता है, बारीक से बारीक चीज़ भी आप पकड़ के चलते हो।
हम्म। जी।
अरमान जी के बारे में ये बोला जाता है कि आप फिटनेस फ्रीक हो, कितना ध्यान देते हो अपने आप पे?
देखिए, फिल्म लाइन में है, बॉलीवुड में है, फिल्म इंडस्ट्री में है, तो फिटनेस तो रख, रखनी चाहिए।
जी।
लेकिन मैं इतना ध्यान नहीं देता हूँ अपनी फ़िटनेस पर, लेकिन ठीक है, जो बाय गॉड ग्रेस जो मुझे भगवान ने शरीर दिया है तो उसको थोड़ा सा मेंटेन करके चलता हूँ। इतना ज़्यादा भी मेंटेन नहीं कर पाता हूँ, लेकिन जितना मुझसे हो पाता है मैं उतना करता हूँ। तो उसके लिए मैं अपनी थोड़ी सी डाइट पे ध्यान देता हूँ, थोड़ी एक्सरसाइज करता हूँ, वॉक मैं ज़्यादा करता हूँ, पाँच पाँच छः छः किलोमीटर एक दिन में वॉक कर लेता हूँ। तो थोड़ा सा मतलब बैलेंस करके चलता हूँ ताकि चीज़ें बैलेंस में रहें।
ओके, चीज़ें बैलेंस रही। यहाँ एक चीज़ मुझे ये पूछनी है कि आप थोड़ी प्रोफेशनल चीज़ें, मैंने जो पूछना था वो पूछ लिया, अब थोड़ा पर्सनल वे में, बिकॉज बहुत सारी लड़कियों के आप क्रश हो, लाइक जब भी आप स्क्रीन पे आते हो तो लाइक क्रश होता है लड़कियों को, तो उनके बारे में आप क्या कहना चाहोगे?
जी। जी। जी।
क्योंकि वो लोग पूछ रहे हैं कि अभी शादी या स्वयंवर कब हो रहा है?
<laughs> आ, बहुत ही इंटरेस्टिंग और पर्सनल सवाल पूछ लिया आपने।
जी।
<laughs> देखिए, क्रश होना अच्छी बात है, अगर लड़कियां पसंद करती हैं तो बहुत अच्छा लगता है।
जी।
और फ़ैन फॉलोइंग लड़कियों की है या बाकी लोगों की है तो फैंस किसे पसंद नहीं आते, सबको फैंस तो बहुत पसंद है और ख़ासकर लड़कियां हैं तो और ज़्यादा पसंद होती हैं। तो बस उनका प्यार बना रहे और इसी तरह अपना वो प्यार देती रहें।
नहीं, लेकिन जो क्वेश्चन था वो स्किप हो गया है।
जी।
स्वयंवर कब होने वाला है?
<laughs> जब ऊपर वाले की इच्छा होगी, जब प्रभु की इच्छा होगी तो सब चीज़ें अपने आप ऑटोमेटिकली चीज़ें होती रहती हैं। तो I just go and I just flow with the time. तो जब जब जो होना है वो तब तब होके रहेगा।
અરમાનજીએ બહુ સાફ શબ્દોમાં કહી દીધું કે આપ જેટલો પ્રેમ એમની ઉપર વરસાવી રહ્યા છો તો એટલો જ પ્રેમ વરસાવતા રહેજો. તો આ હતા અરમાનજી. ફરીથી મળીશું આજ સમય આ ચેનલ પર, ત્યાં સુધી રજા આપશો. નમસ્કાર.